Flax seeds यानी अलसी सर्दियों में मैं ऑलमोस्ट एवरी डे इन्हें कंज्यूम करती हूँ because they are highly nutritious. लेकिन कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो मैं कभी नहीं भूलती ताकि मैं इनके पूरे न्यूट्रिएंट्स को एंजॉय कर सकूँ। ऐसे में Flax seeds को आप कैसे कंज्यूम करें कि उसके सारे बेनिफिट्स, उसके सारे न्यूट्रिएंट्स आपको मिलें और उससे होने वाले कुछ साइड इफेक्ट से आप बच सकें। तो चलिए आज Flax seeds की इस पूरी साइंस को समझते हैं। So hello everyone, you are watching FoodFitness&Fun और मैं हूं डाइटिशियन मंजू मलिक। सो, एक टेबलस्पून Flax सीड के अंदर 57 के आसपास होती हैं कैलोरीज, यानी Flax seeds जो होते हैं they are not low in calorie. Flaxseed के अगर एक टेबलस्पून की बात करें तो उसके अंदर 3 ग्राम के आसपास आपको कार्ब मिलता है और उसमें से 2.8 ग्राम्स जो होता है वो होता है फाइबर। तो एक्चुअल में Flax seeds जो है वो लो कार्ब हैं। अगर टोटल कार्ब्स की बात की जाए तो 95% जो है Flax सीड के अंदर वो फाइबर है, और फाइबर भी कौन सा, इसके अंदर दोनों सॉल्युबल और इनसॉल्युबल फाइबर पाया जाता है। सॉल्युबल फाइबर वो होता है जो हमारे स्टमक के अंदर जाके वाटर के साथ मिक्स होकर जेल बन जाता है। इनसॉल्युबल फाइबर जो होता है वो मिक्स नहीं होता है पानी के साथ, लेकिन वो एक बल्क क्रिएट करता है, यानी एक तरह से धक्का मारता है हमारे जो वेस्ट होता है उसे और हमें कॉन्स्टिपेशन से बचाता है। और ये प्रीबायोटिक का भी काम करता है, हमारे गट के अंदर जाके ये गुड बैक्टीरिया का फीड बनता है और उन्हें इम्प्रूव करता है, यानी Flax सीड इसलिए हमारी Gut Health के लिए बहुत जरूरी है। इसके अंदर लेक्सेटिव प्रॉपर्टी भी होती है। जब आप Flax सीड को कंज्यूम करते हैं तो वाटर के कॉन्टेक्ट में आने के बाद ये जेल जैसा बन जाता है, that is called laxative property. इसीलिए ये आपकी इंटेस्टाइनल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए आपको Flax seeds को कंज्यूम करना चाहिए। कैसे आपको कंज्यूम करना चाहिए वो बहुत जरूरी है। सबसे पहला जो आप स्टेप लें, नंबर 1, Flax seeds को कभी भी लार्ज अमाउंट में ना खरीदें। Flax seeds की जो शेल्फ लाइफ होती है वो ज्यादा लंबी नहीं होती है, और स्पेशली अगर आपने इसे एक बार रोस्ट कर दिया, इसे रोस्ट करना बहुत जरूरी है। Flax seeds के अंदर बहुत सारे एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि फाइटेट होता है, इसके अंदर ऑक्सलेट होता है, और कुछ ऐसे सब्सटेंस भी होते हैं जो कार्सिनोजेनिक होते हैं, लेकिन इतने लार्ज अमाउंट में नहीं कि आपको वो कैंसर दे देंगे। यस, लेकिन वो एक्सेस में आपकी बॉडी के लिए अच्छे नहीं होते हैं। एंड ये जो फाइटेट्स एंड ऑक्सलेट्स होते हैं वो Flax सीड के अंदर पाए जाने वाले अच्छे न्यूट्रिएंट्स के साथ बाइंड होकर उनके एब्जॉर्प्शन को आपके स्टमक के अंदर रोकते हैं। तो अगर आप इन्हें रोस्ट नहीं करते हैं तो ये फाइटेट्स और ऑक्सलेट्स जो होते हैं वो खत्म नहीं हो पाते हैं। इसीलिए Flax seeds को हल्का सा रोस्ट करना जरूरी है। रोस्ट करने के लिए मेक श्योर कि आप इन्हें धीमी आंच पे रोस्ट करें और ज्यादा देर के लिए रोस्ट ना करें। तो जैसे ही आप इन्हें रोस्ट करेंगे ये पफ होने लगते हैं। पफ होने का मतलब है इनका जो फाइबर है वो ओपन अप होने लगता है, तो ये इजी टू डाइजेस्ट हो जाते हैं आपके स्टमक के लिए। एक बार आपने Flax seeds को रोस्ट कर लिया तो आप इसका पाउडर बना लीजिएगा। जब आप Flax सीड को एज इट इज कंज्यूम करते हैं होल, तो आपके स्टमक जो है वो उसे प्रोसेस नहीं कर पाता है और ये एज इट इज एलिमिनेट हो जाते हैं आपकी बॉडी से थ्रू योर वेस्ट।
जब आप इन्हें पाउडर के फॉर्म में कंज्यूम करते हैं तभी इनके न्यूट्रिएंट्स को आप, इनके अंदर जो मौजूद न्यूट्रिएंट्स हैं आप उन्हें इंजॉय कर सकते हैं। तो इन्हें पीसना भी बहुत जरूरी है, लेकिन पीसने के बाद इनके अंदर ऑक्सीडाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो एज I said कि जब आप ये प्रोसेस करें तो हफ्ते का एक बैच तैयार करें, इससे ज्यादा आप उसे यूज ना करें क्योंकि इसके न्यूट्रिएंट्स तभी तक आपके लिए फ्रेश रहेंगे। आप वीकली बेसिस पे या टेन डेज के बेसिस पे इस प्रोसेस को रिपीट कर सकते हैं। अगला है, क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज्यादा है तो मेक श्योर कि आप अपनी डाइट के अंदर फ्लूइड को ज्यादा ऐड करें, यानी जब आप फ्लैक्सीड को कंज्यूम कर रहे हैं ऑन अ डेली बेसिस तो आप पानी का कंजप्शन ज्यादा करें, क्योंकि ये जो फाइबर होता है ये आपके स्टमक के अंदर जाके पानी को सोखता है। अगर आपका डेली इंटेक जो है वाटर का वो लो है तो इसमें ये ज्यादा पानी को खींच लेगा और अगेन आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाएगी और आप कहेंगे कि मैं तो फ्लैक्सीड भी कंज्यूम कर रही हूँ फिर भी मुझे कॉन्स्टिपेशन हो रहा है। मेक श्योर कि सर्दियों में अपने पानी के इंटेक को कम करने की बजाय थोड़ा सा बढ़ा दीजिए जब आप फ्लैक्सीड को डाइट में कंज्यूम करें। कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं? फ्लैक्सीड के इस पाउडर को आप अपने चीले के बैटर के अंदर आटे में गूंद सकते हैं, आप दाल के ऊपर, सैलेड के ऊपर, सूप के ऊपर, बहुत सारे तरीके से स्टू के ऊपर इसे डालकर इसे यूज कर सकते हैं। आप इनसे लड्डू बना सकते हैं, पिन्नियां बना सकते हैं, पंजीरे में इन्हें डाल सकते हैं। नेक्स्ट नंबर पर आता है फैट। नाउ इसके अंदर जो फैट होता है वो 42% होता है, यानी Flax seeds 42% जो है वो फैट हैं। लेकिन वो फैट आपके लिए अच्छा होता है क्योंकि 70% से ज्यादा जो वो फैट होता है वो होता है ओमेगा थ्री। Flax seeds जो हैं वो प्लांट सोर्सेज में सबसे हाई रैंक करते हैं जब हम ओमेगा थ्री के सोर्सेज की बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगी। जो भी प्लांट सोर्सेज होते हैं ओमेगा थ्री के, उनके अंदर ए एल ए होता है। ए एल ए यानी अल्फा लिनोलिक एसिड। ओमेगा थ्री जो होता है वो हमारी बॉडी के अंदर यूज करने के लिए जरूरी है कि वो डी एच ए या फिर ई पी ए में कन्वर्ट हो। ये सारी फैमिली होती है पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स की। अगर आपकी बॉडी के अंदर ये जो ए एल ए है वो कन्वर्ट नहीं होता है डी एच ए में और ई पी ए में, तो ये ओमेगा थ्री फैट के फंक्शंस परफॉर्म नहीं करता है। ये किसी भी रेगुलर फैट की तरह आपकी बॉडी के अंदर या तो स्टोर हो जाता है या यूज हो जाता है।
अगर
नंबर्स में आपको समझाऊं तो एक टेबलस्पून फ्लैक्सीड से आपको 1800 एम जी जो है वो ओमेगा थ्री मिलता है, यानी ए एल ए मिलता है। लेकिन इसका कन्वर्ट होना जरूरी है हमारी बॉडी के अंदर। लेकिन ये जो कन्वर्जन रेट है वो बहुत लो होता है और वो आपकी Gut Health पे डिपेंड करता है। अगर आपकी Gut Health बहुत अच्छी है तब भी ये सिर्फ 15% ही कन्वर्ट होगा, और अगर आपकी Gut Health अच्छी नहीं है तो हो सकता है कि ये सिर्फ 3% ही कन्वर्ट हो। यानी एक्चुअल में आपको एक टेबलस्पून फ्लैक्सीड से सिर्फ 60 एम जी ही ओमेगा थ्री मिला और आपकी रिक्वायरमेंट होती है मिनिमम 250 mg की। तो इस पूरे मैथ्स से मैं सिंपल आपको समझाना चाहती हूँ कि अगर आपकी Gut Health अच्छी नहीं है तो ये जो ओमेगा थ्री है फ्लैक्स सीड का, वो आपके लिए ज्यादा काम नहीं करेगा। आपकी Gut Health को आपको इम्प्रूव करने की जरूरत है और जरूरत है कि आप मल्टीपल सोर्सेज से ओमेगा थ्री लें, सिर्फ Flax सीड पर आप डिपेंड ना करें। साथ ही जो येलो वाले Flax seeds होते हैं उनके अंदर ओमेगा थ्री की मात्रा कम होती है। कोशिश करें कि आप ब्राउन वाले ही Flax सीड अपनी डाइट के अंदर इंक्लूड करें। Last but not the least, ये जो ओमेगा थ्री होता है आपकी बॉडी में इसके अब्जॉर्प्शन के लिए इसे किसी हेल्दी फैट के साथ कंबाइन करना जरूरी है। इसीलिए आपकी जो दादी है, नानी है, मम्मी है, वो लड्डू में देसी घी डालती हैं क्योंकि उसके अंदर विटामिन डी होता है। विटामिन डी और हेल्दी फैट जो होता है वो फैट सॉल्युबल विटामिन्स को, जैसे कि इसके अंदर विटामिन ए, ई होता है, ओमेगा थ्री होता है, इसके अब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो जब भी आप Flax सीड को कंज्यूम करें, हो सके तो इसे किसी और हेल्दी फैट के साथ कंबाइन करके अपनी डाइट के अंदर ऐड करें ताकि आपको इसके सारे जो असेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं वो मिलें। नेक्स्ट नंबर पर आता है प्रोटीन। तो they are not very rich in protein. Protein की मात्रा 18% होती है। प्रोटीन इसके अंदर अच्छा होता है, यानी अमाइनो एसिड्स का प्रोफाइल अच्छा है, क्वालिटी इसकी अच्छी है, लेकिन एक अमाइनो एसिड मिसिंग है, इसलिए ये कंप्लीट प्रोटीन नहीं है। इसके अंदर लाइसिन जो होता है वो कम होता है, it lacks lysine. तो लाइसिन के लिए मेक श्योर कि जब आप Flax सीड को कंज्यूम करें तो बाकी ऐसे फूड सोर्सेज अपनी डाइट के अंदर ऐड करें जिसके अंदर लाइसिन हो, जैसे कि आप पंपकिन सीड्स, अलग-अलग तरह के नट्स आप ऐड करेंगे, या फिर अगर आप इसे रोटी के साथ ले रहे हैं, लेंटिल के साथ ले रहे हैं, तो आपका जो प्रोफाइल है ऑफ प्रोटीन वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसीलिए प्रोटीन भी अच्छी क्वालिटी का लेने के लिए Flax सीड से आपको जरूरत है कि आप इसे अच्छी तरह से कंबाइन करके कंज्यूम करें।
अगर आप पूछेंगे कि Flax सीड को लेने का बेस्ट टाइम क्या है, तो मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आप इन्हें अवॉइड करें, लेकिन ब्रेकफास्ट में वो लोग जो बहुत ज़्यादा एक्टिव लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं इसे कंज्यूम कर सकते हैं, उनके लिए बहुत beneficial रहेगा। अगर आप जनरल हेल्थ के लिए ले रहे हैं, आपको क्रेविंग्स होती है, तो स्नैक में अच्छा ऑप्शन रहेगा। People having hormonal issues and जिनकी गट में कुछ प्रॉब्लम है, इंटेस्टाइनल हेल्थ उनको इम्प्रूव करनी है, तो इसे आप डिनर के आसपास यानी बेड टाइम के आसपास लें तो आपके लिए beneficial रहेगा।
ना अगर मैं एंटीऑक्सीडेंट्स की बात करूं तो Flax सीड के अंदर फिलोरिक एसिड होता है। ये जो होता है वो बहुत सारी क्रॉनिक बीमारियों को कम करने के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके लिए इसे Hormonal balance के लिए रेकमेंड किया जाता है वो है इसके अंदर लिग्निन पाया जाता है। लिग्निन एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट होता है, एक तरह का कंपाउंड होता है जो फाइटोएस्ट्रोजन की तरह हमारी बॉडी में काम करता है।
Flax seeds जो होते हैं वो प्लांट सोर्सेज में लिग्निन में सबसे हाई होते हैं। ये जो फाइटो एस्ट्रोजन्स होते हैं वो मिमिक करते हैं हमारी बॉडी के अंदर जाके एस्ट्रोजन को और उसे बैलेंस करने में हेल्प करते हैं। ना अच्छी बात क्या है कि ये जो फाइटो एस्ट्रोजन्स होते हैं वो बहुत समझदार होते हैं और वो आपकी बॉडी के अंदर जाकर देखते हैं कि एस्ट्रोजन लो है या अप है। अगर हाई है तो उसे कट डाउन करने के लिए हेल्पफुल होते हैं और अगर लो है तो उसे बूस्ट करने में ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सो, अगर आप इन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हैं, यानी अगर आप इनके साथ पानी को कंज्यूम करते हैं, इन्हें सही तरीके से कुक करके कंज्यूम करते हैं, कंबाइन करते हैं इसे अच्छी तरह से, तो Flax seeds के आप पूरे बेनिफिट्स को एंजॉय कर सकते हैं। अनदर इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं ऐड करना चाहूंगी यहाँ पर कि अगर आप Flax seeds को स्प्राउट करते हैं तो ये आपके लिए और भी ज्यादा बेनिफिशियल हो जाएंगे। स्प्राउटिंग का प्रोसेस ये होता है कि जब आप किसी चीज को स्प्राउट करते हैं तो उसकी bio availability of nutrients increase हो जाती है और वो आपके लिए अवेलेबल भी हो जाते हैं। यानी 30% जो भी इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होंगे, स्पेशली विटामिन एंड मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स, वो इंक्रीज हो जाएंगे और हमारी बॉडी के लिए वो अवेलेबल हो जाएंगे। सो Ayurveda कहता है कि एक तरह से दोबारा से लाइफ आ जाती है उस सीड के अंदर जब आप उसे स्प्राउट करते हैं। ऐसे में वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होता है rather than eating a dead food. तो ऐसे में Flax seeds को अगर आप स्प्राउट करके कंज्यूम करेंगे तो वो आपके लिए और भी ज्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। बट मेक श्योर कि दो दे आर हेल्दी, बट ऐसा नहीं है कि ये सबके लिए सूटेबल है। अगर आपको इनसे एलर्जी है, अगर आपका स्टमक सेंसिटिव फील करता है इन्हें कंज्यूम करने के बाद, अगर आप इन्हें टॉलरेट नहीं कर पाते हैं, आपका स्टमक इन्हें टॉलरेट नहीं कर पाते हैं, तो then there is no need to add such food to your diet, क्योंकि आपके लिए इतना यूजफुल नहीं रहेगा ऐसे में। Also do not consume flaxseed for a long period of time. आप इसे समर्स में अवॉइड करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि इसका नेचर थोड़ा सा वार्म होता है। आप इसे Winters में कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आप इन्हें on a regular basis, on a day to day basis consume कर रहे हैं तो भी आप इसे ब्रेक लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ये ब्रेक आप 21 दिन के बाद ले सकते हैं, यानी अगर आप Flax seeds के लड्डू खा रहे हैं तो 21 दिन तक खाइए, छोटा सा ब्रेक लीजिए and then you can start again. और अगर आप थोड़ी मात्रा में कंज्यूम कर रहे हैं, ज्यादा मात्रा में नहीं, तो आप इनसे ब्रेक ले सकते हैं आफ्टर एवरी 3 मंथ्स। ब्रेक लेना लेकिन बहुत जरूरी है। So this was all about flax seeds. I hope आप इन्हें एंजॉय करेंगे, ठीक से अपनी डाइट के अंदर इंक्लूड करेंगे ताकि आप इनके पूरे बेनिफिट्स को यूज कर सकें। So thanks for watching. Stay healthy, stay fit, stay active, and I'll be back very soon. Until next time, you take care. Bye-bye.